बाईस वर्षों का विश्वास, दस हजार से ज्यादा डॉक्टर्स, गोल नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट।
नमस्कार, city post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपको पता है कि बिहार के चार लोकसभा सीटों के लिए सुबह सात बजे से वोटिंग का काम चल रहा है। अभी तक बिहार के किसी कोने से किसी तरह की अप्रिय वारदात की खबर नहीं है, लेकिन jitan ram manjhi ने बहुत बड़ा आरोप लगा दिया है। जी हां, jitan ram manjhi हम पार्टी के सुप्रीमो हैं और गया से लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया है कि जानबूझकर चुनाव आयोग ने चैती छठ का दिन निर्धारित किया वोटिंग के लिए, जिसकी वजह से मतदाता मतदान केंद्र पर वोटिंग के लिए नहीं पहुंच पा रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिन चार लोकसभा सीटों के लिए आज वोटिंग हो रही है, वहां पर सबसे ज़्यादा गया में वोटिंग का प्रतिशत है, यानी ग्यारह बजे तक इक्कीस फीसद लोगों ने वोट डाल दिया है। तो गया में वोटिंग का प्रतिशत ज़्यादा है, फिर भी मांझी को लग रहा है कि चैती छठ के दिन होने की वजह से मतदाता मतदान केंद्र पर नहीं पहुंच रहे हैं। अब सत्ताधारी दल के नेता आरोप लगा रहे हैं कि jitan ram manjhi अपनी हार देखकर विचलित हो रहे हैं और उनको लग रहा है कि जो वोटिंग हो रहा है उनके पक्ष में नहीं हो रहा है, इससे घबराकर वो चुनाव आयोग पर अनाप शनाप आरोप लगा रहे हैं। तो मतदान का काम तो शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा है। अभी तक राज्य के किसी कोने से किसी बड़ी हिंसक वारदात की खबर नहीं आई है, लेकिन आरोप प्रत्यारोप की राजनीति शुरू हो गई है। अब jitan ram manjhi के इस आरोप का क्या मतलब है, जहां पर सबसे ज़्यादा वोटिंग का प्रतिशत है, ये तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन jitan ram manjhi के इस बयान को लेकर बिहार की राजनीति गर्मा गई है और सत्ताधारी दल ये मानकर चल रहा है कि jitan ram manjhi गया से लोकसभा चुनाव हार रहे हैं। तो देखिए ये आरोप कहाँ तक जाएगा, क्योंकि केवल गया से ही इस तरह का आरोप आया है और बाकी किसी जगह से किसी भी प्रत्याशी ने कोई आरोप नहीं लगाया है। हर मतदान केंद्र पर बी एस एफ और सी आर पी एफ के जवान तैनात किए गए हैं। कहीं से भी कोई हिंसक झड़प की खबर नहीं आई है, कहीं से मतदाताओं को मतदान केंद्र तक जाने से रोके जाने की खबर नहीं आई है, कहीं से भी किसी बम विस्फोट की खबर नहीं आई है। दो जगहों पर बम बरामद जरूर हुए हैं, गया और औरंगाबाद के बॉर्डर से, लेकिन उसे निष्क्रिय कर दिया गया है। और ए डी जी हेडक्वार्टर कुंदन कृष्णन का कहना है कि नक्सली इलाके हैं जहां पर आज वोटिंग हो रहा है, तो एहतियात के तौर पर चप्पे चप्पे पर पुलिस के जवान तैनात हैं और कहीं भी नक्सली अपने पोल बाइकाट के ऐलान को अमली जामा नहीं पहना पाए, इसकी व्यवस्था सुनिश्चित की गई है। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ इसको शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।